हलो माई यूट्यूब फैमली कैसे हैं आप सब आप कि आप सभी अच्छे होंगे सिफ होंगे और अपने गहर में होंगे मैं भी बहुत अच्छी हूं सो वेलकम बैक अगें इन माई यूट्यूब चैनल सो यह मेरा फर्स व्लॉग का ही सेंढ़ पार्ट है क्योंकि बहुत ज्यादा लंबा हो गया था इयुसे के टाइम पे तो मुझे लगा मुझे दो पार्ट में डिवाइट कर देना चाहिए सो यह मेरा से का सेकिंड पार्ट है I hope कि आपको मेरा फर्स पार्ट पसंद आया होगा तो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले और आज हम चल रहे ह यहां से लंच कर लिया है हमने इसके बाद अब हम चल रहे हैं मेकलॉड गंज सो मेकलॉड गंज देखने जा रहे हैं वहां द्लाइलममा टैंपल है तो वहां पे थोड़ी शॉपिंग वगरा करेंगे तो चलती हूं आपको लेकिए मेकलॉड गंज होप आपको यह तो हम पहुच गे हैं मेकलॉड गंज की मार्केट और यहीं से रश्ता आता है दलाइलममा टैंपल का बर दलाइलममा टैंपल हम इसमा नहीं बहुत देखना पड़ेगा क्या कोविट की वज़े से वह बंद है तो हम वहां अंदर नहीं चाब सकते हैं चलते हैं जो डेखते हैं और कितने लिंच करते हैं तो अब हम निकल चुके हैं यहां पे एक टी गार्डन है जोटा सा पर नपीछ। है तो कि अगे बताते हैं, कहा जाते हैं। को यह ड्राइबर मैं पीच में कप्लेसी पड़ रहे हैं। वो भी हमें दिखाते भी लेकर जा रहे हैं। तो यहां पे मेरी वाइस नहीं आरती है, तो मुझे वाइस बैशना करने पड़ी। चले मिलती हूं अपस टी बागान में धर्मशागा से वापस मेंचाह हाई है यह पूरा आप मेरे साइड साहरे यह सब चाई का भागान यह यह तरिक करने हमार्मशागा है क्यात हमें हनार डाट आने यह टेैं यह नदें हुम隨़ंपन हाई अब भी इसमें चाय नहीं लगी है, अब भी यहां पर छटाई काम चल रहा है, रास्ता बना रहे हैं, सो कुछ टाइम बाद इसमें, मार्च की मन्त में हो कह रहे हैं, चाय लगेगी, तो इसके बाद चलते हैं, स्टेडियम और म्यूजियम, तो चाय के बगाने पस इतना ही है और जाता कुछ नहीं है, तो आज का, अभी दिन के तीन बज गए हैं, पाँच, साड़े तीन, स्टेडियम और म्यूजियम दोनु बंद हो जाता है, तो अभी हमें चलना पड़ेगा, नहीं तो स्टेडियम और म्यूजियम पहले वहीं जा रहे थे, लेकिन रस्ते में देवी टेम्पल करके कुछ था, तो यहां हम गए थे, टी बागान के बाद, और यहां टेम्पल में मुझे रिकॉर्ड करना सही नहीं लगा, इसलिए मैंने टेम्पल के अंदर की रिकॉर्डिंग नहीं चाही है, इसके बाद हम आगे निकल रहे हैं, वार मेमोरियल की लकिन हमें पांच बिजे से पहले पहले हमें स्टेडियम और कांगरा आर्ट मुजियम है, कांगरा आर्ट मुजियम है, वो भी देखना था, तो हम जल्दी-चल्दी सब चेके हैं, मतलब थोड़ा-थोड़ा विजिट करते चाह रहे थे, हलाकि यहां ऐसा कुछ नहीं है इ दिखा हुआ है, तो वो उन सब के शहीद, उन सहीदों के नाम है, जो लड़ाई में मारे गए हैं, तो उनी के लिए यहां एचपी में यह मैमोरियल बनाया गया है, और बहुत यहां पे हमाचल बहुत प्लीजन जगह है घूमने के लिए, अगर आप लोग जाना चाहें तो बहुत ज़रूर जाएं, देखिए सामने आपको दिख रहे होंगे, ब्लैक ब्लैक से बड़े-ब्लैक से बड़े से बो, तो उसमें आगे और पीछे के साइड में, दोनु साइड में, यहां के जो वीर हैं, उनके नाम लिखे गए हैं, कब, कौन सी लड़ाई में, कैसे मरे वो सब चीजें वहां पे मैंशन की गई थी, तो हमने काफी देर तक वहां पे देखा था वो सब चीजें, बहुत अच्छा बनाया गया, यहां पे आप देख रहे हैं, इंडिया का मैप भी बनाया गया है, पत्थरों से उन पे रंग किया गया है, तो बहुत अच्छा लग तो जैसा आप देख रहे हैं ये बड़े-बड़े से बोड़ें इसी में लिखा गया है कब लड़ाई हुई थी और कौन शहीद हुआ कब कितने साल तक रहा ये सब चीजे में इसमें इन बड़े-बलेक बोड़े जो लगे हैं उनमें मैंशिट की गई है सबसे बड़े बात मुझे ही आके पता चले कि हिमाचल में जो पानी जो मिलता है वो मिलता है स्नो से और आप कहा गया है कि इस साल स्नो कम हुई है तो यहां समर्स में बहुत जादा प्राबलम हो जाती है पानी की आलगी मैं भी उतरांचा से ब्लॉंग करती हूँ और वहां पे भी ऐसा ही है बड़ वहां सनो का ऐसा कुछ नहीं है पर जो हिमाचल के हैं हिमाचल उनको पता होगा कि यहां तो सनो का ही पानी यूज होता है तो चले मिलती हूँ अब आप से आगे क्रिकेट स्टेडियम पे पहूँ नहीं हैं कैंते हैं क्रिकेट स्टेडियम यहेसा पहला स्टेडियम एच्टाइडियम पहाड़ों पे बना है और देखने में इसोंधर बाध बड़ा स्टेडियम मैंने हम पहाड़ों देखा है आज तक wall now आई था इसके बारे में आज फर्स टाइम मैंने देखा है बट बहुत अच्छा है जिस तरह किसे सुना था उस तरह देखा है अभी दिखाती हूं मैं आपको अपने बैक कैमरा से अभी एंटरेंस की तरफ हम चल रहे हैं और मैं आपको बैक कैमरा से सारा व्यू इहां का जैसा कि आप सभी ने देखा होगा cricket stadium, काफी लोगों ने तो cricket stadium में बैट के cricket भी देखा होगा, तो मैंने तो first time देखा, काफी अच्छा लगा cricket stadium, यहाँ especially पाहा, हिमाचल का cricket stadium यहाँ के cricket stadium तो देखा ही वा है बट हिमाचल का cricket stadium देखा है यह काफी अच्छा था पहाडों के बीच में और बहुत अच्छा था, यहाँ पे कुछ बच्चे, I think size वगएरा कर रहे थे, कुछ running कर रहे थे, मेभी वो cricket वगएरा खेलते होंगे, तो वही बच्चे थे, तो देखिए, आगे मिलती हूँ मैं आपसे, कांगडा आर्ट गैलरी या लास्ट हमारा डेस्नेशन, तो हमारा टूर यहीं पे खतम होएग애, इसके बाद हम पीजे जाएगे अपने अपने होटल में जाएगे और उसके बाद महीं पे देखते हैं, भाद की हूमेंगे बज़िजियम के अंदर हम जारहे हैं मुज़ियम के अंदर जाते ही उन्होंने मना किया था कि appropriate camera अब्रीजिए क्योंकि अंदर recording करना मना था तो मैंने camera off कर दिया था इसके बाद तो यही года पाद मेरा last destination था हमारा इसके बाद नेक्स व् Geld लोग आएगा तो I hope कि आपको पसंद आया होगा तो पसंद आया होगा लाइक कीजिएगा चलिए मिलती हूँ आप से अपने अगले ब्लॉग में तब तक लिए बाई बाई